हेलो एवरीवन, बेटा एक छोटा सा सेशन है और इसमें हम डिस्कस करेंगे कि, अ, क्वेश्चन जो NEET के पेपर में आए उनका क्या पैटर्न रहा। तो मैं एक बात कहना चाह रहा हूं उससे पहले कि सही कंटेंट और सही गाइडेंस हर एक बच्चे का राइट होता है। ऐसा अगर उसने सोचा है कि मैं अपना एक साल, अ, डिवोट करने वाला हूं तो सही कंटेंट और सही गाइडेंस उसका राइट बनता है भाई। और कंटेंट सही है कि नहीं ये कैसे मतलब पता चलता है, पढ़ के शायद कई बार ना पता चले, पर इस बात से जरूर पता चल जाता है कि अगर वो पढ़ाई हुई चीज एग्जाम में आ रही है तो इसका मतलब कंटेंट सही है। तो NEET का एग्जाम जस्ट कंप्लीट हुआ है और बहुत सारे बच्चों ने, अ, PW की टीम के कंटेंट पर देखा है कि सारा एग्जाम का पेपर वहां से पूछा गया। क्लियर, मैं ये नहीं बोलूंगा कि सारा ही पूछा गया, मैक्सिमम आया और बच्चों ने स्कोर अपना बताया, उससे हमें पता चला कि हम राइट डायरेक्शन में आपके लिए काम कर रहे हैं। तो अब मैं मतलब ये आपको बताने वाला हूं कि यार ये बायो का पेपर मतलब बेसिकली Kahan se Aaye था, मतलब इसका कंटेंट कैसे Kahan se आया था और इसका पेपर का मतलब क्वेश्चंस कैसे फ्रेम हुए थे। तो मैं यहां पर कहूंगा भाई सारे का सारा मेरे नोट से आया था, नहीं, सारे का सारा NCERT से आया था। कुछ क्वेश्चन बाहर से थे, अप्लाई करके ले सकते थे, या हो सकता है बाहर से थे तो चलो हमारे सभी टीचर या हम लोग उतना बाहर से जरूर पढ़ा देते हैं, पर मोस्ट ऑफ द पेपर जैसा कि हर साल हो रहा है NCERT से आया। और हम ये बोलेंगे कि NCERT हमारे नोट्स में थी और हमारे पढ़ाए हुए बच्चों के दिमाग में थी, इसीलिए उन्होंने बहुत सारा, बेटा मैं अगर आपको रियलिटी बताऊं, मैंने 360 आउट ऑफ 360 बहुत सारे बच्चों के देखे हैं और बहुत सारे तो ऐसे स्कोर देखे हैं जिसमें उन्होंने एक्सेप्शनली वेल मतलब परफॉर्म किया है। तो ये स्कोर देख के अपने आप लगता है मोटिवेशन मिलती है कि यार हमने कुछ बढ़िया करा। और अब मतलब वो दिन अब दूर नहीं है बेटा कि हर एक मेडिकल कॉलेज में हमारा पढ़ाया हुआ बच्चा, PW का पढ़ाया हुआ बच्चा उस व्हाइट कोट में होगा और वो डेफिनेटली मतलब सर्व कर रहा होगा नेशन को। और इस बात को सुन के ही अजीब सा अंदर से जोश आता है। तो इस चीज को डिस्कस करेंगे बेटा कि क्या कंटेंट रहा, Kahan se Aaye, जल्द, जल्दी जल्दी मतलब मैं आपको एग्जैक्टली दिखा दूंगा। असल में ये स्लाइड्स प्रिपेयर करने में मुझे 5-6 घंटे लग गए और इस स्लाइड्स को जब मैं प्रिपेयर कर रहा था और इसमें देख रहा था कि इस, इस मंथ में मैं ये पढ़ा रहा था तो मैंने ये क्लोथ्स पहने हुए थे या मतलब ये सिचुएशन चल रही थी, वो सारी सिचुएशन भी यकीन बैच की अदर बैचेस की दिमाग में घूम रही थी मेरे कि जैसे क्या हुआ था। मतलब एक बार तो मुझे याद है कि बहुत लंबा डिस्कशन चला है कि भाई क्या करना चाहिए, अब टेस्ट के को हमें हर वीक में लेना है, कैसे करना है। एक टाइम ऐसा आया था कि हर वीक में ही टेस्ट हो रहे थे, तो ऐसे डिस्कशन चलते रहे और मुझे लगभग मान के चलो 6-7 घंटे लग गए ये स्लाइड्स बनाने में। तो मतलब हाँ, सिर्फ ये दिखाने के लिए कि भाई देखो हम जो है बेटा वो कंटेंट रेलेवेंट देने की कोशिश कर रहे हैं, आपका एफर्ट है सक्सेसफुल होना। मतलब तो आप एक पार्ट हमारे पास से सही ले रहे हो, दूसरा पार्ट अगर आप सही लगा दोगे तो सक्सेस आ जाएगी। तो देख लेते हैं फटाफट से।
आ, हमारे पास बेटा जैसे एक ये क्वेश्चन था, mutation in plant cell can be induced by, मैं क्वेश्चन दिखा रहा हूं आपको, ये हमने कहां से पढ़ाया था बेटा, ये हमने पढ़ाया था स्ट्रेटेजी में, अपनी फोटो भी दिखा रहा हूं, मैं नहीं पढ़ाया था, है ना। स्ट्रेटेजीज का क्वेश्चन है और ये म्यूटेशन ब्रीडिंग का क्वेश्चन है। ये रहा गामा रेडिएशन, ये रहे हमारे पास गामा रेज। आप देख लो क्वेश्चन डायरेक्ट है आपकी एनसीईआरटी से और जो हम लोग पढ़ाते हैं नोट्स में वही है। ऐसा नहीं कि मैं एनसीईआरटी लेके बैठा हूं, मैं जस्ट आपको दिखा रहा हूं कि नोट्स में से है ये। आप देखो यकीन बैच में हमने प्रॉपरली पढ़ाया था। अब एक क्वेश्चन ये है बेटा जिसमें मैच द फॉलोइंग, एक्चुअल में मैच द फॉलोइंग में कई स्टेटमेंट ऐसी होती हैं जो डिफरेंट डिफरेंट सोर्स की होती है। जैसे देखो इसमें लिखा हुआ है, आ, मेरे पास मान लो ये लिखा हुआ है tissue having different type of cell, tissue having similar in structure, tissue की डेफिनेशन हो गई, तो only one type of cell यहां लिखा हुआ है, more than one type of cell यहां लिखा हुआ है। और मेरे पास ये लिग्निफाइड, हम लोग एनसीईआरटी भी क्लास में डिस्कस करते हैं, वहां मैंने स्क्लेरिड्स के लिए बताया था डेड सेल्स वगैरह हैं, तो ये लिखा हुआ है। तो ये बेटा यकीन बैच में हमने इसको पढ़ाया था, ठीक है। उस वक्त हमारे पास पीडब्ल्यू की टी शर्ट नहीं थी, हम लोग ऐसे नॉर्मल क्लोथ में पढ़ाते थे, तो एक लंबी जर्नी पूरी हो चुकी है भाई, है ना, बहुत आगे आ चुके हैं, है ना। तो ये देखो पीसीआर हमने पढ़ाया था बेटा बायोटेक में, तब तक शायद टी शर्ट आ गई थी हमारे पास, और उसमें आप देख लो डीनेचुरेशन एनीलिंग, है ना, हमने ये जो पढ़ा था प्रोसेस आप देख सकते हो, है ना। तो डीनेचुरेशन, अनीलिंग और एक्सटेंशन ये लिखा हुआ आप देख लो, एक एक चीज आपके नोट्स में से है, है ना, अनीलिंग, डीनेचुरेशन। तो पीसीआर के स्टेप्स आप देख सकते हो, है ना, ये आपको ऑप्शन भी बन रहा है, आपका आंसर भी बन रहा है पीसीआर के स्टेप का। क्वेश्चन थ्री बता दिया। फोर देख लो, हमने बेटा फेलोजन, फेलम, ये एनाटॉमी का क्वेश्चन है। देखो मैं आपको दिखा रहा हूं, मेरे पास मान लो कॉर्क कैम्बियम, कॉर्क कैम्बियम को हम क्या बोलते हैं, फेलोजन, ये लिखा हुआ। आप देखो मैं आपको साथ के साथ दिखाता हूं, दिस इज फेलोजन, ये लिखा हुआ आपके पास, ठीक है। फिर मेरे पास फेलोडर्म किसको बोल रहे हैं, सेकेंडरी कॉर्टेक्स को, ये लिखा हुआ, आप देखो ये लिखा हुआ, फेलोडर्म बोल रहे हैं सेकेंडरी कॉर्टेक्स को। कॉर्क डेड सेल्स हैं, तो हमने यहां पे बिल्कुल लिखा होगा कॉर्क डेड सेल है, और इसमें सुबेरिन होता है। देखो क्वेश्चन में लिखा होगा सुबेरिन, हमने यहां सुबेरिन यहां भी पढ़ाया हुआ, सुबेरिन पढ़ाया हुआ, ठीक है। तो ये बेटा, और लेंटिसेल्स यहां बताए थे, लेंटिसेल्स लेंस शेप की ओपनिंग होती है, ये हमने बताया। तो देखो इसमें क्या लिखा हुआ है, ट्रांसपिरेशन और रेस्पिरेशन गैसियस एक्सचेंज के लिए। तो इस तरीके से ये बैच में बेटा प्रॉपरली सारा सब कुछ टोटल बैच में, ये मॉलिक्यूलर बेसिस का क्वेश्चन है, ठीक है। इतने सारे क्वेश्चंस थे जो आपके प्रॉपर मतलब मॉलिक्यूलर का क्वेश्चन है। आप देखो सेंट्रल डोगमा पढ़ा रखा है, तो डीएनए से आरएनए यहां पर रेप्लिकेशन आएगी, तो ये डीएनए रेप्लिकेशन ये लिखा हुआ। फिर मेरे पास ट्रांसक्रिप्शन आएगी, ये रहा यहां पर ट्रांसक्रिप्शन बी पे, तो रेप्लिकेशन ट्रांसक्रिप्शन। फिर आरएनए बन गया मेरे पास एमआरएनए, और उससे ट्रांसलेशन करी तो डी से मेरे पास प्रोटीन आएगी, तो डी मेरे पास प्रोटीन है यहाँ पे। तो आप देख पा रहे हो कि मतलब प्रॉपरली आपके नोट से सारा कुछ है, है ना, जो हम पढ़ा रहे हैं बेटा उसी से है। अब याद करो ये बेटा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट का क्वेश्चन है, sexual reproduction in flowering plant का क्वेश्चन है, जिसमें जीनोगैमी बोला गया। जीनोगैमी क्या होता है, from flower of different plant. तो यही चीज लिखो, लिखा हुआ है डिफरेंट प्लांट पे भेजेंगे, तो ये आ गया जीनोगैमी।
देख लो आपके नोट्स है बेटा, मैक्सिमम सब कुछ नोट से है। अब ये देखो इसमें बोला हुआ है कि इथीडियम ब्रोमाइड से स्टेन करेंगे, ये रहा इथीडियम ब्रोमाइड, किस कलर के बैंड आएंगे, ऑरेंज, ये लिखा हुआ ऑरेंज बैंड, ये रहा ऑरेंज बैंड, और ऑरेंज बनाया भी था उस दिन तो, ठीक है, क्लियर है, है ना, हाँ ये चीज है। अब ये देखो ये सेल में से है और इसमें एक लाइन लिखी हुई है कि न्यूक्लियर पोर क्या करता है, किसको मूव करता है, आरएनए को मूव करता है, प्रोटीन को। ये देख लो एरो में आरएनए और प्रोटीन मूव करके दिखाई है, आरएनए बाहर जा रहा है, प्रोटीन अंदर जा रहा है, देख लो तो आप ये यहां पे लिखा हुआ है पेरीन्यूक्लियर स्पेस, इसको बताया, देख लो this is perinuclear space यहां लिखा हुआ है इसमें, ठीक है। माइक्रोबॉडीज प्लांट और एनिमल सेल में दोनों में होती है, ये लिखा हुआ, आपको समझ आ रहा है। तो इसमें रॉन्ग पूछा था तो कॉन्स्पिक्यूअस न्यूक्लियस नहीं होता, ये हमने फिर किसमें बता दिया था, एनाटॉमी में बता दिया था। तो जितनी स्लाइड्स आप आ रही हैं उतना लगा के आपको प्रॉपरली बता रहे हैं कि देखो भाई नोट से कैसे पूछा गया है, क्लियर है, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हो हमने बेटा नेचर अवॉइड एक्सटेंशन करने के लिए रिसोर्स पार्शनिंग को लेकर डिस्कस किया था कि टाइम और खाने की वार्बलर का एग्जांपल बताया था, हमने वार्बलर का एग्जांपल बताया था मैकआर्थर के, है ना, ये दे रखा ऑर्गेनिज्म पॉपुलेशन में, तो ये हमने डिस्कस किया था। कई बार क्या होता है, मैं वो वर्ड नहीं लिखा लेकिन हमने वर्बली बोला, आप चेक करो इस लेक्चर को। तो रिसोर्स पार्शनिंग बिल्कुल डिस्कस किया था कि कंपटीशन अवॉइड करने के लिए क्या तरीका है। फिर ये देखो जामा कप का क्वेश्चन है, जामा कप देखो ये लिखा हुआ मार्केंशिया, है ना, मार्केंशिया में होता है, मार्केंशिया क्या है, लिवरवर्ट, तो वो हमने यहां पे प्रॉपरली आपको पढ़ाया है लिवरवर्ट। ये तो प्लांट किंगडम का क्वेश्चन है, देखो शर्ट में पढ़ा रहे हैं हम लोग एकदम, ये है शायद अक्टूबर, हाँ अक्टूबर लास्ट का लेक्चर है ये, है ना, लास्ट ईयर अक्टूबर लास्ट में पढ़ाया था ये टॉपिक, यकीन बैच वालों को याद होगा सारा, ठीक है। अब ये देखो पोमैटो पढ़ाया था, पोटैटो और इसमें पोमैटो, तो टोमेटो और पोटैटो को जोड़ा था तो पोमैटो आया था, इसको हमने प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन, ये रहा प्रोटोप्लास्ट कल्चर फ्यूजन किया था, है ना, ये लिखा है ना प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन, ये लिखा हुआ, ये लिखा हुआ यहां पर, ये चीज थी, क्लियर है। उसके बाद आप अगर देखोगे मेरे पास वायरस फ्री प्लांट, इसकी भी स्लाइड थी, मैंने शायद लगाई नहीं है, वायरस फ्री प्लांट हमने प्रॉपरली इसी के साथ लगाया था, आप चेक करना मेरे, मेरे लेक्चर में मिल जाएगा आपको। वायरस फ्री प्लांट भी लिखा था मेरिस्टेम कल्चर को लेके, तो वो भी आपको मिलेगा, है ना, क्लियर है। तो अब ये हमने पनेट स्क्वायर पढ़ाया था बेटा, और इसमें जैसे यहां पे लिख रहे हैं it is probability to find genotype करके, कहां गया बुलेट स्क्वायर पे लगा दिया मार्क, पनेट स्क्वायर चाहिए भाई, है ना, ये चीज कराई थी। और देखो हमने हेट्रोस्पोरस बेटा बहुत डिटेल में पढ़ाया था, सेलेजिनेला साल्विनिया, ये तो आप में से बहुत सारे को ये भी पता है कि सिर्फ सेलेजिनेला साल्विनिया नहीं होते, पूरे जिम्नो और एनजीओ हेट्रोस्पोरस होते हैं। तो आप देख सकते हो यहां पर हेट्रोस्पोरस में मैंने साल्विनिया सेलेजिनेला, ये रहा बेटा साल्विनिया सेलेजिनेला, ये रहा यहां पर हेट्रोस्पोरस, है ना, ये चीज हो गई क्लियर। प्लांट किंगडम का था। स्टैंडिंग स्टेट, स्टैंडिंग स्टेट तो इवन प्रश्न काल में तीन बार डिस्कस कर दिया था हमने। स्टैंडिंग स्टेट क्या है, अमाउंट ऑफ क्या है हमने जो डेड में मेरे पास होता है सॉइल में, है ना, ये लिखा हुआ सॉइल में, ठीक है, इनऑर्गेनिक का यहां लिखा होगा इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स होंगे, ठीक है। तो उसे हमने क्या बोला है, standing state, proper concept discuss किया हुआ है। आप देख रहे हैं इकोलॉजी के अंदर बेटा देखो हम लोग एनसीईआरटी 100% कवर करते हैं। अमनसलिज्म ये रहा हमारे पास, अमनसलिज्म ये रहा, माइनस और जीरो देख लो, माइनस और जीरो ये आ गया बेटा, बढ़िया आ रहा, दिख रहा है, कौन सा नोट से नहीं है। ये देखो कोहेशन, कोहेशन बता रखा है। कोहेशन क्या है, वाटर वाटर मॉलिक्यूल के बीच का अट्रैक्शन, तो म्यूचुअल अट्रैक्शन अमंग ए का सेकंड, अडेशन किसका है, वेसल की वॉल का और वाटर का, पोलर होती है वो, तो हम लिख लें attraction towards polar surface. Guttation मेरे पास देखो एक्सीडुएशन कह रहे हैं, है ना, लिक्विड फेज में लॉस हो रहा है। देखो वाटर फ्रॉम लीफ सरफेस किसकी फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में, ये लिखा इन फॉर्म ऑफ लिक्विड, ये लिखा लिक्विड। गटेशन, सरफेस टेंशन हमने लिखा था सरफेस पे, इसको एक्सप्लेन किया था और ये बताया था कि सरफेस के मॉलिक्यूल अंदर की तरफ फोर्स एक्स, मतलब एक्सपीरियंस करते हैं। तो कंटेंट आपके सामने है, ठीक है। पीसीआर, अच्छा ये मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में इसको एक्सप्लेन किया था, तो यहां पर हमने मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में पढ़ाया था, ठीक है। डिटेक्शन ऑफ जीन म्यूटेशन हम कर सकते हैं, जीन एम्प्लीफिकेशन इसको पढ़ाया था इन विट्रो, इन विट्रो देखोगे तो वहां पढ़ाया था, है ना। तो ये पीसीआर था बेटा हमारे पास, क्लियर है। आप देख लो सारे लेक्चर्स जो थे वो उसमें क्या-क्या हमने पढ़ा रखा है। अच्छा रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में ये लिखो बेटा हमने क्या पढ़ाया, देखो एक हमने क्या पढ़ाया था, हमने कहा था कैसे जब सेपरेशन करते हैं तो चिल्ड इथेनॉल क्या करता है, चिल्ड इथेनॉल क्या करता है, डीएनए सेटल हो जाएगा चिल्ड इथेनॉल में, ये लिखा डीएनए को, तो डीएनए सेपरेट आउट या प्रेसिपिटेट आउट, यहां पर इसलिए आंसर डीएनए, ये लिखा यहां पे डीएनए। तो ये सब आपके नोट्स में से है। जीपीपी माइनस are, ये तो पूरा एक्सप्लेन किया था कि जीपीपी और आर में मेरे पास आर क्या है, रेस्पिरेशन लॉस प्रॉपरली बताया था, ये सभी उसमें। और दूसरी चीज क्या थी बेटा, इवन ये भी एक्सप्लेन किया था कि कब किन कंडीशंस में, देखो इनकी टेक्निकलिटी बताई थी कि कब हमारे पास जीपीपी बहुत हाई हो सकता है, एनपीपी बिल्कुल जीरो हो जाएगा, ऐसी सारी चीजें डिस्कस करी थी बैच में। क्योंकि हम क्या करते हैं, एक्सपेक्ट करते हैं कि अगर मुश्किल भी आएगा तो आपको रेडी रखना है, है ना, रेडी रखना है बिल्कुल। ये देखो, ये तो बेटा बहुत आसान क्वेश्चन था, सॉर्गम है ना, मेरे पास सी फोर प्लांट जो है उसके अंदर सॉर्गम सी फोर प्लांट है, इसके अंदर ओए फर्स्ट प्रोडक्ट है। तो एक स्लाइड और है जहां पर हमने ये बताया था कि सॉर्गम सी फोर है, तो ये ओए आप देख लो, बिल्कुल ओए यहां आ गया, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, क्लियर है। अब मतलब ये तो डिटेल में बेटा बिल्कुल प्रॉपरली पढ़ाया था। अब देखो ये ब्राउन एल्गी का क्वेश्चन है, काराजीन किसमें होता है, कहां गया काराजीन, रेड एल्गी, और रेड एल्गी में ये लिखा काराजीन, ये आ जाओ रेड एल्गी, आप देख रहे हो, क्लियर। तो बच्चे आपको मतलब कंटेंट भी वही पढ़ा है जो आपके काम का है। देखो ये पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा सीधा होता है, ठीक है। अब आप देखो पिरामिड ऑफ बायोमास में मेरे पास, ये पिरामिड ऑफ बायोमास में मेरे पास एक्वेटिक वाला उल्टा होता है, तो एक्वेटिक वाला यहां पे दो तरीके से लिखा हुआ है, जो एक्वेटिक मतलब सी में वो कैसा होता है, उल्टा होता है, तो ये ऑप्शन सही हो गया, तो इसका मतलब ये आंसर आ गया ना सेकंड, तो ये ऑप्शन बाकी सही है, ये गलत है, तो not correct. देख रहे हो इन्वर्टेड लिखा ये रहा, तो ये इन्वर्टेड, देखो ये दो ऑप्शन दोनों सी के लिए थे, तो या तो सीधा होगा या उल्टा होगा। उल्टा आपको पढ़ाया हुआ है क्लास में, तो इसका मतलब सीधा वाला गलत हो गया, तो अपराइट वाला ये सेकंड आंसर आ गया। तो ये बेटा आपके बैच में इकोसिस्टम का क्वेश्चन है। अब ये देख लो, ये रे मेरे पास इनफोल्डिंग ऑफ क्रिस्टे लिखा हुआ है, फिर ये मेटासेंट्रिक सेंट्रोमियर हो गए, प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन कह रहे हैं, फिर सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन बताया था, डायग्राम बनाया था, इसको प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन बोला था, यहां सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन सैटेलाइट डीएनए को बोला था। फिर मैंने थाइलाकोइड बताई थी क्लोरोप्लास्ट में, सिस्टर्ने बताए थे, ये देख रहे हो गोल्जी में, तो गोल्जी में सिस्टर्ने, सेंट्रोमियर कौन सी primary constriction, thylakoid infolding of, अ, ये रहा फ्लैटन सैक इसमें आ गया, क्रिस्टे इसमें आ गया। तो ये सारे बेटा आपके पास डायग्राम बेस्ड हैं, आप देख लो आराम से, और ये इसकी आपको स्लाइड भी मिलेगी, है ना, स्लाइड भी मिल जाएगी आराम से। और फिर हम क्या करते हैं, एनसीईआरटी भी डिस्कस करते हैं, तो टेबल्स हमने एनसीईआरटी में अलग से भी डिस्कस करी थी, और आपको बताया था कि ये सेकेंडरी मेटाबोलाइट एक बार आपका क्वेश्चन ऑलरेडी ये आ चुका था कॉन्केवलिन ए, तो हमने कहा था भाई इसको बहुत बढ़िया से करके जाएंगे। तो इसमें अगर आप ध्यान से देखो मॉर्फिन, कोडिन ये सब हैं इसमें, अमीनो एसिड ग्लूकोज नहीं है, बाकी ये सारे हैं। आप देखो विनब्लास्टिन ये रहा, करक्यूमिन ये रहा, रबड़ गम है यहां पर देखो ये रहा, मॉर्फिन और कोडीन है, क्या नहीं है, अमीनो एसिड और ग्लूकोज नहीं है, ठीक है। ये आपके सब बेटा क्लास में कवर है। अब ये देखो मान लो लेमिनेरियन स्टार मैनिटॉल का क्वेश्चन आया है, तो मैंने ब्राउन एल्गी में एक्टोकार्पस पढ़ा रखा है यहां, और लेमिने ये मैनिटोल ब्राउन एल्गी में लिखा। देखो ये ऐसे करते हैं हम क्वेश्चन, ये यहां पर है और यहां ये एक्टोकार्पस लिखा हुआ है, आ, ये एक्टोकार्पस इसलिए, ठीक है। और आप देख सकते हो ब्राउन एल्गी में मैंने क्या लिखा हुआ है, मैनिटॉल। तो दोनों तरीके से इसको प्रॉपरली बताया हुआ था, ठीक है। ऑल्दो मैंने एल्गी नहीं पढ़ाई थी, स्टार्टिंग का कुछ रीजन था वहां पे, ठीक है, क्लियर। यकीन बैच वालों को सबको पता है। ये देख लो बेटा हमारे पास आठ, सात सेल आठ न्यूक्लियस, ये भी बेटा आपके देख रहे हैं आप लोग कि ये प्रॉपरली आपके, आ, जो हम लोग पीडब्ल्यू में, आ, मतलब लेक्चर देते हैं उनको प्रॉपरली बहुत मेहनत के थ्रू प्रॉपर बनाया जाता है। ऐसे थोड़ी है कि मतलब कुछ भी बढ़ाते, कंटेंट पे काम करके प्रॉपर तरीके से इसको दिखा रहे हैं। तो मेरे पास सात सेल आठ न्यूक्लियस है ना, ये रहा आंसर, ये पढ़ा रखा है, ठीक है। अब देखो ये तो कई जगह पड़ा है, इवन ये तो आपका समझो उम्मीद बैच का भी है। और ये देखो यकीन में डाइडेल्फस पी, ये रहा बेटा डाइडेल्फस पूछा है पी थर्ड यहां पर है ये, ठीक है। बैचेस में देखो आप जीन थेरेपी क्या कर रहा है, डिजीज क्यों कर रहा है, फंक्शनल जीन ला रहा है, जीन थेरेपी है ना। तो मेरे पास क्या लिखा है, जीन टारगेटिंग, इसमें क्योर कर रहे हैं, तो इसे हम क्या बोल रहे हैं, जीन थेरेपी, करेक्शन कर रहे हैं हम लोग। अब देखो इनको अलग किया था बीच में से, ऐसे इनको अलग किया था, और ये किसमें बताया था हमने, एनाफेज में। तो हमने इनको अलग करना, वहां पर हम सिस्टर क्रोमेटिड बताते हैं, यहां पर इसने सेंट्रोमियर लिखा है जिस पर सिस्टर क्रोमेटिड जुड़े हुए होते हैं। तो ये भी आपको सेल साइकिल में प्रॉपरली बताया गया है। अब प्लास्टिसिटी क्या होता है, behaviour of plant in change environment condition, ये लिखा है ना, different pathway in in environment और phases of life, this ability is called plasticity. ये रहा।
क्लियर। इसके एग्जांपल भी पढ़ाए थे हेट्रोफिली। अब सेक्सुअलिटी बेटा ये मेरे को उसमें मैंने जल्दी जल्दी में इसको लगा दिया, ये एक्चुअल में उसका लेक्चर है, उम्मीद का भी है, उसमें भी पता है और नॉर्मल लेक्चर में भी बताया। तो आप देखो पपाया दे रखा है, ये आप देख रहे हो, ये पपाया दे रखा है, तो पपाया हमारे पास ये रहा, ठीक है। आपसे क्या पूछा है, बाइसेक्सुअल पूछा है, तो बाइसेक्सुअल में हमने क्या क्या बताया आपको, देख लो आप खुद से देखो यहाँ पे बेटा, स्वीट पोटैटो बता रखा, कारा भी बता रखा। बाइसेक्सुअल में हमने आपको क्या बता रखा है, कारा भी बता रखा है, ठीक है। बाकी आप देखो ये मार्केंशिया यूनिसेक्सुअल है, ठीक है। आप अगर अपने नोट्स चेक करोगे तो ये मार्केंशिया देखो मेरे पास साइकस जो है ये यूनिसेक्सुअल है, सॉरी पाइना, हाँ साइकस यूनिसेक्सुअल है। मार्केंशिया मेरे पास क्या है, यूनिसेक्सुअल है। पपाया यूनिसेक्सुअल, आप देखो ये रहा साइकस यूनिसेक्सुअल, पपाया मेरे पास ये रहा यूनिसेक्सुअल, है ना, और मेरे पास मार्केंशिया ब्रायोफाइट में एक स्लाइड और होगी उसमें यूनिसेक्सुअल है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, कारा। और इसको बोला ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। अब देखो मेटासेंट्रिक के लिए बनाया हुआ ये सेंटर में बना रखा है, ये देख रहे हो इक्वल साइज की आर्म्स हैं, देखो in middle of the two arms, तो मेटासेंट्रिक आ गया। क्लियर है? तो ये मैं देख रहा हूं 32 क्वेश्चंस आपको दिखा चुका हूं डायरेक्टली। अब देखो site of perception of light कहां पर होती है, ये लिखा हुआ। इफेक्ट ऑफ फोटो पीरियड कहां होता है, मैच्योर लीफ पे, तो ये लीफ और तो ऑप्शन ही नहीं है इसमें। क्लियर है आपके सामने? ये रहा बेटा आपके सामने। हाँ हमने बेटा वो भी पढ़ा है तो उसमें फाउंडर इफेक्ट और हमने उसका जेनेटिक ड्रिफ्ट, ये रहा फाउंडर इफेक्ट जेनेटिक ड्रिफ्ट, ये रहा, ये आपके सामने बेटा सब कुछ टोटली आपके सामने है कि एग्जैक्टली हमने कैसे पढ़ा हुआ इसे। अब देखो यहां पर हम लोग जब एनसीईआरटी डिस्कस करते हैं, ये रहा टू फोर डी, इसको भी डिस्कस किया उसमें एनसीईआरटी में, क्लियर है। और एक स्टोरी बताई थी एजेंट ऑरेंज की। एजेंट ऑरेंज क्या था, टू फोर डी था जिसको यूज किया था वियतनाम वॉर में, उसके बारे में भी बताया था, ठीक है। उसके बाद ये आ जाओ, ये हमने बेटा पढ़ाया था और ये बैक्टीरिया प्रॉपर लिखवाते हैं कि नाइट्रोसोमोनास एन एच फोर को एन ओ टू माइनस में कन्वर्ट करता है और नाइट्रोकोकस एन ओ टू को, तो ये सारा देखो बैक्टीरिया के नाम लिखे हुए, ये रे, ये देख रहे हो, नाइट्रोकोकस यहां है, कहां गया, ये रहा नाइट्रोबैक्टर, फिर थायोबैसिलस आ जाएगा और राइजोबियम ये रहा हमारे पास। तो ये हमने कहा था कि भाई ये बैक्टीरिया पूछता है, तो ये भी आपके पास इजीली बना लोगे आप। तो आप देख सकते हो, आप देखो ammonium to nitrite, conversion of ammonia to nitrite, ये आ जाएगा, conversion of nitrite to nitrate, Nitrobacter आ गया, ये रहा। उसके बाद आप बना लो राइजोबियम एटमॉस्फेयर को फिक्स करेगा और ये चीज। फिर नाइट्रोजन साइकिल में भी इसको ड्रॉ किया था। क्लियर है बेटा? ऐसा कोई पार्ट नहीं है जो आपको नहीं बताया गया। अब मैंने इसके चारों ऑप्शन के लिए नहीं लिया, सिर्फ एक के लिए भी उठा लिया। बुलीफॉर्म सेल्स बताए थे आपको। बुलीफॉर्म सेल कैसे होते हैं? कलरलेस, ये लिखा हुआ, तो कलरलेस होते हैं बेटा, देखो ये कलरलेस लिखा हुआ है, तो ये सब्सिडरी सेल नहीं है, यहां मुझे बुलीफॉर्म सेल चाहिए था, तो आपसे करेक्ट ऑप्शन पूछा है। ऐसे ही बेटा आपके सारे नोट्स में से ये करेक्ट ऑप्शन वाला था, मतलब मिल जाएगा आपको। स्पॉन्जी पैरेन्काइमा, पैलिसेड, ये देखो हमने क्या पढ़ाया था बेटा, प्लाज्मोगैमी किसको बोला था? प्रोटोप्लाज्म फ्यूज करता है, तो फ्यूजन ऑफ प्रोटोप्लाज्म प्लाज्मोगेमी हमारे पास यही स्टेटमेंट ठीक है, बाकी रॉन्ग है। क्लियर? ठीक है, ये देखो जरा, स्प्लिट जीन किसमें होती है? यूकैरियोट में होती है। स्प्लिट जीन किसमें होती है? यूकैरियोट में होती है। और हमने यहां पर ये गलत है ना स्टेटमेंट, प्रोकैरियोट में लिखा है तो गलत हो गया, आपके नोट से है। फिर आप देखो कहां ऐड कर रहे हैं, फाइव डैश पर ऐड कर रहे हैं, यहां क्या लिखा है थ्री डैश पर, ये रॉन्ग हो गया। क्लियर है? फिर रो फैक्टर, ये वाला कोडिंग स्ट्रैंड ऑफ यूनिटीज, ये तो आरएनए पॉलीमरेज रो फैक्टर पे बाइंड करता है, इसकी स्लाइड मिस कर गए हम लोग, लिखा था हमने, इकट्ठा किया था मैंने स्लाइड को, ठीक है। ये आ जाओ जरा, ये बेटा एक्चुअल में क्या था, ये इंटीग्रल फॉर्म तो आपको लिखवाई थी, और मैं बार बार एनसीईआरटी इसलिए भी पढ़ने को बोलता हूं कि वो मिस ना हो जाए। तो नेचुरल लोगैरिथम है ई एक्चुअल में, इसमें ई क्या है, नेचुरल लोगैरिथम, तो इसलिए हम बोलते हैं एनसीईआरटी पढ़ा करो। ये कराया आपको देखो यहां पर, ठीक है। हाँ, उसमें भले हमने ये ना बोला हो कि नेचुरल लोगैरिथम है, लेकिन हम लोग कहते भी है ना कि एनसीईआरटी रीड किया करो जरूर से, वो ये रीजन रहता है। अब देखो यहां पर फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन है, ऑक्सीजन, ये रहा रोल ऑफ ऑक्सीजन, ये रहा, ये बनी ऑक्सीजन यहां पर, ये देख रहे हो नोट्स में ऑक्सीजन बन गई। ये कॉम्प्लेक्स फाइव है जो एटीपी बनाता है, तो एटीपी बनाने वाला कॉम्प्लेक्स फाइव हो गया। और कितने मेरे पास, अगर आप ध्यान से देखो, तीन मेरे पास बनते हैं एक एनएडीएच से और दो बनते हैं एफएडीएच टू से। यहां उल्टा लिखा है, इसलिए आंसर ये है बेटा, ये उल्टा लिखा ना, दो एटीपी एनएडीएच से, तो हमने कितने बताए थे, तीन, और ये दो लिखे। तो ये चीजें हैं जो आपको नोट्स में से इजीली मिल जाएंगी। ये बहुत पसंद आया कुछ बच्चों को क्वेश्चन, क्योंकि ये डायरेक्ट आ गया एकदम से। हमने एक टेक्निक बनाई one two three R S T, तो T R N A R N A polymerase three से आता है, है कोई आरएनए पॉलीमरेज थ्री कौन सा आरएनए लाता है, T R N A five S and S N R N A. ये देखो टी आरएनए बिल्कुल सेम ऐसे का ऐसा, ये रहा आपके पास 142 सेकेंड, क्लियर है, ठीक। और देखो आप ध्यान से, हमारे पास कौन सी फैमिली है जिनकी लॉन्ग वायबिलिटी है, रोजेसी, फैबेसी, सोलेनेसी। तो मेरे पास पोएसी तो है नहीं, ठीक है, तो रोजेसी और ये जो फैबेसी है इसका नाम क्या है, लेग्यूमिनोसा सी, ये है, ठीक है। तो ये आंसर हो गया, क्लियर है ये चीज, ठीक। ये देखो जरा, हमने एस फेज में डीएनए रेप्लिकेशन होती है, ये लिखा हुआ, ये इससे ले लो, ठीक है। दूसरा जी not phase को हम क्या लिख रहे हैं, ये जी not phase के बारे में पढ़ाया था कि प्रोलिफरेट नहीं करता, है ना, तो जी not phase हो गया मेरे पास, समझ रहे हो, तो क्विसेंट स्टेज कह रहे हैं उसे, इनएक्टिव फेज हो गई, ठीक है। बाकी हमने फिर आपको सेल साइकिल पढ़ाते हुए बताया था जी वन क्या है, इस दोनों के बीच का गैप होता है, जी टू इसके इसके बीच का गैप होता है, वहां से ले सकते हैं। ऑटो रेडियोग्राफी जब पढ़ाया था तो ये बताया था कि एक्सेप्ट म्यूटेशन को छोड़ के सब जगह हाइब्रिड हाइब्रिडाइज करता है। यही चीज थी जो as a probe has no complementarity, mutated gene इसलिए नो कॉम्प्लीमेंटरिटी क्योंकि वो हाइब्रिडाइज नहीं करता, यहां से करना है। आप देख रहे हो रेडियो एक्टिव प्रोब हाइब्रिडाइज कर गया, कहां हाइब्रिडाइज नहीं किया, यहां पर, यह भी आपके नोट्स में है, क्लियर? ये देखो आप बेटा, कोई भी ऐसी चीज नहीं, ये मैंने छोड़ दी, ये एप्लीकेशन बेस्ड है, जो अंडरस्टैंडिंग है, है ना, अंडरस्टैंडिंग है, बिल्कुल आसानी से बन जाएगा अगर आप ध्यान से समझोगे और आपको अगर पीबीआर 322 के बारे में पता है तो। अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन था ये। अब ये देखो, हमने फैमिलीज लास्ट में डिस्कस भी करी थी, चारों फैमिलीज डिस्कस करी थी ये, और मैंने आपको एक तरीका बताया था, आप अगर लेक्चर देखा होगा जिन्होंने एंड्रोसियम से पहचानना है, अगर याद हो किसी को, मैंने कहा था अगर क्वेश्चन आता है मैच the following आएगा, एंड्रोशियम से आपको आइडेंटिफाई कर लेना है। एंड्रोशियम 2 और 4 होगा, ये गलत, देखो ये टू प्लस फोर होना चाहिए था, टू प्लस फोर होगा तो आप एंड्रोशियम से इसे आइडेंटिफाई कर सकते हो। देख रहे हो 147 तक आ गए। 145 में देखो हमने क्या पढ़ाया था आपको, ये देख रहे हो ग्रेना, देखो स्ट्रोमा में सिर्फ पी एस वन है, देखो जरा ग्रेना में P S one P S two दोनों ये लिखा हुआ P S one P S two, ये, ये ठीक है मेरे पास, रॉन्ग पूछा इसने, स्ट्रोमा में सिर्फ पी एस वन है। साइक्लिक में क्या होता है, P S one P S two दोनों होता है, ये रहा साइक्लिक, कहां गया, ये देखो इसमें पूछा हुआ साइक्लिक फोर, रॉन्ग पूछा ना, यही रॉन्ग है। साइक्लिक में तो सिर्फ पी एस वन होता ना, यही रॉन्ग है, ये आंसर है, तो ये, ये मतलब यही आंसर है आपका, ये वाला नहीं लेना। स्ट्रोमा लैमेली है पी एस वन लैक, ये सही है, स्ट्रोमा में सिर्फ पी एस वन है, देखो ये लिखा हुआ, ठीक है। बोथ एटीपी, ये देखो एटीपी एनएडीपीएच बनता है, ये लिखा हुआ एटीपी एनएडीपीएच बनता है, यहां सही है, तो ये सही है, ये सही है, ये, ये रॉन्ग है। क्लियर? तो पेपर का लेवल बेटा आपको पढ़ाए हुए लेवल से तो कम ही था। अब भाई ये, ये अगर आपको नहीं पता प्रोटीन में पेप्टाइड बॉन्ड होता है, मैंने तो जानबूझ के नहीं लिया क्योंकि ये तो बहुत ज्यादा जनरल क्वेश्चन है, है ना, ठीक है। अब ये देखो, ये हम डिस्कस कर रहे थे, DNA fingerprinting involve identifying different region is called repetitive, same line है देखो, रेपिटेटिव डीएनए, एनसीईआरटी भी डिस्कस करते हैं हम लोग, वो काम आती है। और देखो 197, ये जूलॉजी में कुछ क्वेश्चन मिक्स हुए थे। देखो लिजर्ड, लिजर्ड में क्या है बेटा, कहां गए डेजर्ट लिजर्ड में बिहेवियरल एडप्टेशन है, ये रहा, है कहीं लिजर्ड यहां पर, ये रहा, देखो कहां गए, ये रहा लिजर्ड में बिहेवियरल एडप्टेशन है। देख रहे हो बिहेवियरल में हमने लिजर्ड को लिखा हुआ है, आप देख लो ध्यान से, आपको सारा दिखेगा। फिर हमने डीप सी में ये, ये क्या बताया था बेटा, डीप सी में बायोकेमिकल एडप्टेशन है, डीप सी में आप देखो डीप सी में बायोकेमिकल एडप्टेशन है, तो यहां पर देखो डेप्थ वाले में दे रखा बायोकेमिकल, मैरीन फिश बायोकेमिकल हो गया। एलन्स रूल यहां करा रखा है, इसमें है एलन्स रूल, है ना, इकोलॉजी का क्वेश्चन है ये, एलन्स रूल ये रहा, आप देख लो एलन्स रूल, है ना। तो ये आपको मैक्सिमम क्वेश्चन आपके सिलेबस में से ही आते हैं बेटा। अब देखो हम ये क्वेश्चन कराते थे जिसमें, अ, एडेनिन थाइमिन परसेंटेज निकालते थे, वो परसेंटेज वाला क्वेश्चन ऐसे का ऐसा आता है। जैसे मान लो अगर जी मेरे पास 20% है, देखो इसमें जी 30 दे रखा है, वैल्यूज बदली हुई है, लेकिन अगर 20% गुआनिन है तो बाकी निकालना आपको, तो सेम परसेंटेज का क्वेश्चन है ना, ऐसा ही परसेंटेज का क्वेश्चन आया हुआ है। हमने इवन क्वेश्चन भी वैसे ही करा रखे थे आपको, मतलब इससे तो मुश्किल कराया मैंने बहुत। अब देखो डीनेचुरेशन हाई टेम्परेचर पे करते हैं, यही पूछा हुआ है कि वेरी हाई टेम्परेचर पे कौन सा प्रोसेस नहीं होगा, डीनेचुरेशन नहीं होगी, क्योंकि वही हाई स्टेप पे हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, ये हमने क्वेश्चन कराया था कि जीवन में 20 क्रोमोसोम है अगर जी वन फेज में 20 क्रोमोसोम है तो जी टू में भी 20 आएंगे। तो इसमें क्वेश्चन में दिया हुआ था 8 क्रोमोसोम, तो अगर 8 क्रोमोसोम जी वन में है तो जी टू में भी 8 नहीं आएंगे, 16 क्यों किया? देखो ये पढ़ा है हमने यकीन में प्रॉपर, क्लियर है बेटा? आप देख सकते हो कुछ भी, क्लियर, ये चीज आप देख सकते हो, ठीक है, क्लियर। अब ये देखो ओजोन के लिए मैंने यहां डॉब्सन, असल में ये गलती हो गई थी, डीबी लिखा था, डॉब्सन यूनिट यहां लिखा हुआ है, जो थिकनेस नापता है, थिकनेस को नापता है। तो देख लो थिकनेस मेजर करते हैं, किससे नापते हैं, किसकी नापते हैं, ओजोन की। ये रहा डॉब्सन यूनिट से, ये रहा आपके पास, ठीक है। ये आप कर लो यार, ये तो इतना आसान क्वेश्चन था कि कौन सा आरएनए इन्वॉल्व नहीं होता, मुझे इसको खोजने की जरूरत नहीं लगी, ठीक है। अब ये देखो आरएनए पॉलीमरेज, तीनों स्टेप लिखे हैं हमारे पास, ये रहा यहां पर आरएनए पॉलीमरेज। और जब हम वो पढ़ाते हैं ना, क्या नाम है, सेंट्रल डोगमा, वहां बताते हैं आरएनए पॉलीमरेज को लेके, ठीक है, क्लियर। हाँ भाई, terminalization of chiasmata, terminalization of chiasmata, ये रहा भाई, ये रहा terminalization of chiasmata, diakinesis, clear है। आप देख लो आपके सामने कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आपने करा हुआ नहीं था, इसलिए बेटा 360 आते हैं ना। रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस कहां काटता है, पैलिंड्रोम को रिकॉग्नाइज करता है, कहां गया, ये रहा, ये लिखा पैलिंड्रोम, क्लियर है, ठीक। अब देख लो मैं इवन 50 से ज्यादा बता चुका हूं क्योंकि कुछ जूलॉजी वाले पार्ट में, ये देखो, देखो ये क्वेश्चन कितना बढ़िया है। ये 20 कार्बन पाल्मिटिक एसिड के लिए, पाल्मिटिक के लिए कितना, मैंने कहा था सिर्फ इसमें से पाल्मिटिक याद करके जाना, और अरेकिडोनिक के लिए 20 कार्बन, तो अरेकिडोनिक के लिए 16, तो ये दोनों गलत हो गए, ठीक है। लेसिथिन फॉस्फोलिपिड है, ये लिखा हुआ फॉस्फोलिपिड लेसिथिन, ये सही है, ठीक है। Lipid single bond is called unsaturated, भाई सिंगल बॉन्ड वाले क्या है, सैचुरेटेड, ये गलत हो गया। तो आपको समझ में आना चाहिए बीसी ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन ग्लिसरॉल का नाम है, ये एनसीईआरटी डिस्कशन में भी बताया था। अब देखो लेसिथिन फॉस्फोलिपिड है, सिंगल बॉन्ड वाला सैचुरेटेड लिखा हुआ, और 16 कार्बन और ये 20 कार्बन का अरेकिडोनिक उल्टा लिखा हुआ यहां पे, क्लियर है। तो ऐसे क्वेश्चन अगर आप ध्यान से देखो आपको मतलब पता चलेगा कि सारा बताया हुआ। देखो हमने क्या बताया बेटा, हमने हिस्टोन्स के बारे में बताया था, तो हिस्टोन पे कौन सा चार्ज होता है, पॉजिटिव, पॉजिटिव की वजह से बेसिक प्रोटीन है। फिर ऑक्टामर में कितने हिस्टोन होते हैं, 8, यहां लिखा हुआ जो जो सही है आप देख सकते हो। तो यहां पर हिस्टोन को एसिडिक लिखा है ना, यही रॉन्ग हो गया, ठीक है। इसमें लाइसिन आर्जिनिन है, ये लिखा लाइसिन आर्जिनिन, ऑप्शंस भी सारे हैं बेटा, पॉजिटिव चार्ज है, देखो ये लिखा कहां गया, पॉजिटिव चार्ज है हिस्टोन्स पे, तभी वो बेसिक है। क्लियर है बेटा? ये देखो एक और, अच्छा कई बार बच्चे मेरे से बार बार, ये बहुत अच्छा लगा मुझे क्वेश्चन, बच्चे बार बार पूछते हैं सर सारे जेनेटिक कोड याद करने, मैं कहता हूं देख भाई कैसे याद करने तुझे, ट्रिपल यू याद कर ले, ये आ रखा ट्रिपल यू, ये देखो मैंने कहा ट्रिपल यू याद कर ले, तो ट्रिपल you phenyl alanine के लिए था, एयूजी मिथ्योनिन के लिए, तो देखो मिथ्योनिन वाला आ रखा है, ट्रिपल यू आ रखा है। उसके बाद देखना मैंने कहा था एयूजीसी याद कर लो, triple A triple U triple G triple C, तो इसने ट्रिपल ए को लाइसिन के लिए कोड करता दिया हुआ है, ये हमने यहां भी लिखवा रखा है। तो ये दोनों स्टेटमेंट करेक्ट थी, ये दोनों स्टेटमेंट करेक्ट थे, स्टेटमेंट टू आर ट्रू। तो इतना डीप क्वेश्चन, ये अच्छा क्वेश्चन है बेटा, ये अच्छा क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन भी इजीली नोट से बन गया, ठीक है। तो यहां पर बेटा लगभग मैंने 60 के आसपास क्वेश्चन आपको दिखाए, जो पार्ट मैंने पढ़ाए थे, इवन कुछ मैं स्लाइड्स प्रिपेयर नहीं कर पाया, बहुत टाइम लग रहा था, ठीक है। तो इससे ये भी प्रूफ होता है अगर तुम गलती से फोन ले भी गए तो कुछ कर नहीं पाओगे, तुम्हें आना चाहिए, है ना, ठीक है, क्लियर। तो अब मैं यहां से क्लियर एक चीज कर देता हूं कि कंटेंट वाइज हमने प्रूफ कर दिया कि हम जो पढ़ा रहे हैं वो रेलेवेंट है। आपको अपने एफर्ट से प्रूफ करना है कि आप रिजल्ट ला सकते हो कि नहीं। ये चीज समझ आ रही है? ये बिल्कुल एग्जैक्टली क्लियर है। तो बस एंड कर रहे हैं इस सेशन को। मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूं, हम लोग राइट कंटेंट के साथ पीडब्ल्यू की टीम रेडी है। सवाल ये है कि आप रेडी हो कि नहीं। अगर आप रेडी हो तो फिर आपका स्कोर वो आ सकता है जो रिस्पेक्टेड स्कोर हो और कॉलेज दिला सकेगा। ठीक है बेटा, थैंक यू सो मच।